Hey guys, first of all welcome back to my channel MSA talks. तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल MSA talks पर। तो चलिए एक बार फिर से एक लेटेस्ट अपडेट के साथ Jharkhand D.El.Ed परीक्षा 2021 को लेकर परेशान स्टूडेंट्स के लिए एक राहत भरी खबर है। जी हाँ, Jharkhand D.El.Ed एग्जाम जो कि 2018-20 और उससे पहले के जितने भी प्रशिक्षणार्थी है उनका सेशन तीन साल, लगभग तीन साल ख़त्म होने के बावजूद एग्जाम नहीं हो सका है। हालांकि अप्रैल 2021 में एग्ज़ाम होने का चांस था, लेकिन कोविड की दूसरी लहर के कारण एग्ज़ाम नहीं हो सका। ऐसे में एग्ज़ाम को लेकर संशय बरकरार था और परेशान भी थे। जिस तरह से मैट्रिक और इंटर का एग्ज़ाम नहीं हो सका और उनका रिजल्ट बनाया गया, उसी तरह से हम लोग को मतलब लग रहा था कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल D.El.Ed का भी ऐसा कर सकता है, लेकिन उम्मीद कम था क्योंकि ये एक ट्रेनिंग कोर्स है। ठीक है, तो चलिए आपको पूरी अपडेट देते हैं कि अभी जो अपडेट, लेटेस्ट अपडेट है एग्जाम को लेकर, आप लोगों को पिछले एक वीडियो में हमने बताए थे कि एग्जाम जो है वो सितंबर में होने जा रहा है। तो देखिए एक आज का अखबार में क्या है, आपको लाइव प्रूफ के साथ बताएंगे। बस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, एक छोटा सा लाइक they दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि खास करके D.El.Ed से जुड़ी हुई हर जानकारी आप लोगों तक पहुँच पाए और झारखंड से जुड़ी हुई जानकारी भी मिलता रहे। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस वर्ष 100 अंकों की होगी आवासीय विद्यालय प्रवेश प्रवेश परीक्षा। तो ये जो स्क्रीनशॉट है हम आपको क्यों दिखाने जा रहे हैं, चलिए आपको बताते हैं। सबसे नीचे देखिए प्रभात खबर के पेपर है जो कि 3 सितंबर यानी कल फ्राइडे को ये आया था, लेकिन अपडेट देने में थोड़ा सा लेट हुआ, कोई बात नहीं। अब आपको बताते हैं एग्जाम D.El.Ed एग्जाम को लेकर। सभी परेशान हैं D.El.Ed एग्जाम को लेकर, लेकिन एक संभावना थी और संभावना अभी भी बना हुआ है कि 14 मतलब सितंबर को ही एग्जाम होने की संभावना है। लेकिन लेटेस्ट अपडेट ये आ रहा है कि 14 सितंबर को एग्जाम ली जा सकती है झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा, झारखंड प्राथमिक प्रशिक्षण परीक्षा यानी D.El.Ed. ठीक है, तो चलिए आपको अब अपडेट दिखाते हैं। तो स्क्रीन पर देखिए आप लोग, मॉडल स्कूल परीक्षा पैटर्न में बदलाव, 13 को परीक्षा संभव। इसके सबसे नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है कि प्राथमिक शिक्षक प्रशिक्षण परीक्षा 14 सितंबर को ली जा सकती है। पिछले वीडियो में हमने बताए थे कि एग्जाम जो है 14 सितंबर को होने की संभावना है, झारखंड एकेडमिक काउंसिल की तरफ से ये अपडेट था। और कुछ स्टूडेंट जो है रांची जाकर झारखंड के माननीय शिक्षा मंत्री और झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष से भी मिले थे और ये संभावना और उनको आशा दिया गया था कि सितंबर महीने में एग्जाम लिया जा सकता है। और हमने पिछले वीडियो में आपको बताए थे कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के बाद ही D.El.Ed की परीक्षा होने की पूरा पूरा चांस है सितंबर में ही, इसीलिए आप लोग अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। तो कल के पेपर में जो आया है प्राथमिक शिक्षक प्रशिक्षण परीक्षा यानी D.El.Ed diploma in elementary education जो एग्जाम है 2018-20 और उससे पहले के जितने भी रजिस्ट्रेशन किया हुआ है इस साल 2021।
दो हज़ार जनवरी में जो रजिस्ट्रेशन हुआ है उनका एग्जाम 14 सितंबर से होने की उम्मीद है। तो अब एक उम्मीद जगा है। तो आप लोग जितने भी हैं, आप लोगों को बार बार हम यही बता रहे थे कि आप लोग अपनी तैयारी में लग जाइए। हालांकि ये है कि पिछले तीन साल से Jharkhand D.El.Ed एग्ज़ाम अभी भी लटका हुआ है, जो कि फाइनल एग्जाम पिछले साल हो जाना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, एक साल और चला गया, फिर भी हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं सबके स्टूडेंट। लेकिन अब एक उम्मीद था कि एग्जाम जल्द से जल्द ले और रिजल्ट ले। एक बात इसमें एक और ख़ास बात कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल की तरफ से ये भी बताया गया है कि रिजल्ट जल्द जारी करने की पूरी कोशिश की जाएगी। तो चलिए हम लोग यही कोशिश मतलब उम्मीद लगा के रखेंगे कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल जल्द से जल्द एग्जाम को लेकर एक अच्छा जो भी है रिजल्ट जल्दी से जल्दी दे, ताकि आने वाले जेटेट और सीटेट में हम लोग अप्लाई कर सकें और दूसरे स्टेट में जो अभी शुरू हो चुका है जैसे उत्तराखंड टेट में, तो वो सब हम लोग भर सकें। तो इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को लाए थे कि एग्जाम की जो संभावना है वो चौदह सितंबर से होने की पूरी उम्मीद है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।